ट्रेड ज़बरदस्ती मत ढूंढिए, chart जो दिखाता है उसके बेस पे करिए। अगर मुझे कंटेनर कॉरपोरेशन के सिर्फ 200 ही शेयर शॉर्ट कर रहे हैं तो क्या ये पॉसिबल है? लॉट साइज तो आज की तारीख में 1000 की है जब मैं ये रिकॉर्ड कर रही हूँ। क्या कहते हो? मतलब मेरा ये वाला टारगेट आ गया। उसके बाद अगर मैं ये बड़ा वाला rounding bottom बनाती हूँ यहाँ तक का, राइट, तो अब इसका टारगेट क्या आएगा, वो यहाँ से निकालेंगे, एक ही बात है, यहाँ से यहाँ लेके, जिससे और क्लियर दिख जाए। क्या कहते हैं, ब्यूटीफुल। और इस बार मैं आपको लोअर टाइम फ्रेम में लेके जा रही हूँ, जिससे आप चाहो तो इंट्राडे भी कर सकते हो। नमस्ते फ्रेंड्स, मैं हूँ Jyoti Budhia और बहुत रिक्वेस्ट आई मेरे पास, बहुत सारी डिमांड आई मेरे पास ऑन swing trading. बेसिकली ये swing trading है क्या? जब भी किसी से मिलती हूँ, मुझे swing trading सीखनी है, कहीं भी बात करती हूँ तो swing trading सीखनी है। तो सबसे पहली बात, ये swing trading होती क्या है? तो इसको एक नॉर्मल लैंग्वेज में कहूँ तो chart पैटर्न्स। chart pattern से हमें टारगेट्स मिल सकता है विद टाइम फ्रेम। ये भी एक कॉमनली नोन swing trading है। एक और कॉमन है, जैसे मार्केट ऐसे ऊपर गया, उसके बाद साइडवेज किया और फिर एक breakout देता है। मतलब ये फॉर्मेशन क्या हुआ? ये फॉर्मेशन एक फ्लैग जैसा फॉर्मेशन हुआ। इसका breakout जब होता है तो क्या टारगेट जा सकता है? ये एक swing trading का ही पार्ट है। मान लो एक rounding bottom pattern देख लिया, ये rounding bottom pattern देख लिया, इसका जो breakout हुआ वो कितने टाइम में वो टारगेट अचीव कर लेगा, ये rounding बॉटम का जो टारगेट है वो कितने टाइम में हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। Cup and handle, inverse cup and handle, inverse flag, rounding top, कोई भी एक स्टडी या पैटर्न जो हमें टारगेट बता सके, medium term, short term, intraday भी, तो दैट इज अ swing. ये एक सिंपल तरीका है swing का जो सब लोग देख सकते हैं, आराम से कर सकते हैं। मैं बहुत कॉम्प्लिकेटेड पैटर्न्स में नहीं जाऊंगी, मैं बहुत ही सिंपल सिंपल पैटर्न्स जो कि बहुत इजीली मिल जाते हैं वो वाले पैटर्न्स पे लेके जाऊंगी और उसी तरीके से आपको सिखाते जाऊंगी। एक और पैटर्न है जो मुझे बहुत पसंद है। मार्केट ऊपर गया, करेक्ट किया, करेक्ट करके वापस से इसने जो अपना पिछला swing हाई है ये तोड़ दिया, तो ये फॉर्मेशन क्या लिया इसने, एक तरह से rounding बॉटम का ही फॉर्मेशन लिया। और ये जो फॉर्मेशन लिया तो इसका जो टारगेट हो सकता है वो जनरली क्या होता है, जो ये मिड पॉइंट होता है उसके हिसाब से यहाँ पे टारगेट एक्सपेक्टेड है। जितना ये पीरियड है उससे हाफ या वन थर्ड टाइम्स में वो टारगेट एक्सपेक्टेड है। अगर उतने में नहीं आता है तो एग्जिट। कोई भी तरह का ट्रेड हो, स्टॉप लॉस बहुत ज़रूरी है। Time stop loss, price stop loss. उम्मीद पे उम्मीद पे दुनिया कायम है, ट्रेड कायम नहीं रहेगा। लॉस बहुत भारी पड़ जाता है अगर स्टॉप लॉस नहीं लगाते हैं तो। क्यों? कि हम उम्मीद पर ट्रेड करते हैं, तो मार्केट से उम्मीद मत रखिए। अपनी नॉलेज, अपने डिसिप्लिन, अपने ट्रेडिंग सिस्टम पे और जो प्लान आपने बनाया है उस पे एकदम स्ट्रिक्ट रहेंगे। एज अ बिजनेस रूल जो फॉलो करते हैं उस तरीके से करेंगे, तभी हमें सक्सेस मिल सकती है। मिल सकती है इसलिए कि हर बार अगर स्टॉप लॉस हिट होता है तो मतलब या तो स्टॉप लॉस की प्लेसिंग में गलती है या हमारी स्टडी में गलती है। सब ठीक करना पड़ता है और टाइम लगती है। ओवरनाइट कुछ अचीव नहीं होता और अल्टीमेटली हर ट्रेड पॉजिटिव नहीं होता। ऐसा नहीं कि मेरा स्टॉप लॉस हिट नहीं होता, मुझे भी लॉस होता है, बट स्टॉप लॉस होने के कारण मैं बच जाती हूँ। बिना स्टॉप लॉस के मैं ट्रेड नहीं करती हूँ। I am the first person to hit my stop loss. बिना देखे, बिना सोचे, बिना समझे जैसे ही स्टॉप लॉस हिट हुआ वो हिट हो गया। हिट मतलब हिट। बिल्कुल मैं अपना दिमाग नहीं लगाती कि वापस आएगा नहीं आएगा, वापस आएगा तब की तब देखेंगे। कभी-कभी देखा होगा आपने, आजकल तो ये बहुत कॉमन फैक्टर हो गया एक्सपायरी डेज पे जिस ढंग से जो मूवमेंट आती है, अगर स्टॉप लॉस में नहीं लगाऊं तो क्या हालत हो सकती है। तो फ्रेंड्स, ऐसा है कि जैसे ये swing की वीडियोस डिमांड की है, आप और भी वीडियोस की डिमांड करेंगे, कमेंट बॉक्स में लिखेंगे, मैं और बनाऊंगी। जिसको मैक्सिमम लाइक्स आएंगे उसका एडवांस वर्जन भी बनाऊंगी। हाँ, एक और चीज़ हमने स्टार्ट की है, मैं और हमारी टीम बैठती है, हम लोग क्वेश्चंस निकालते हैं या क्वेरीज निकालते हैं जो आपने डाला है, और फिर उन क्वेरी को वहीं पर रिप्लाई करने के बदले में हम वीडियोस बनाएंगे इसके, जिससे क्या है कि वो क्वेरी आपके अलावा दूसरों के पास भी जो यही क्वेरी है तो वो सॉल्व हो जाए। वहीं पे अगर आपको रिप्लाई कर दूं तो वो सिर्फ आपकी क्वेरी सॉल्व हुई, अगर वो क्वेरी सबके पास है या बहुत लोगों के पास है तो सबकी सॉल्व हो जाएगी। तो जैसे जैसे मुझे टाइम मिलेगा वैसे वैसे जो क्वेरीज हैं उनके भी वीडियोस बनाऊंगी। तो चलिए swing trading chart पे देखते हैं। ये एक चार्ट है, इस चार्ट में ये डेली के टाइम फ्रेम पे है, आप यहाँ पे टाइम फ्रेम देख सकते हैं डेली। तो डेली का टाइम फ्रेम है और ये पैटर्न कैसे बन रहा है, ऐसे ऐसे ऐसे, राइट। तो क्या हम ये बॉटम को यहाँ से ऐसे स्ट्रेट लाइन बना सकते हैं? तो चलिए हम इसको अच्छी तरीके से करते हैं। हम इसे एक हॉरिजॉन्टल रे पे ये बना देंगे, यहाँ से लेके यहाँ तक, राइट। अब ये कितना डिस्टेंस है, ये कितना है, इसके लिए मुझे दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, सब मुझे यहीं मिल जाएगा। तो प्राइस रेंज,
ऑप्शंस के बहुत सारे यूट्यूब वीडियोस देख लिए, बट अभी भी कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा। वेल इन दैट केस आपको एक मेंटरशिप प्रोग्राम की ज़रूरत होगी। ज्योति मैम आपके लिए लाई है Options Trading का मेंटरशिप प्रोग्राम, जिसमें लाइव सेशंस में वो आपको ऑप्शंस के बेसिक कॉन्सेप्ट्स और स्ट्रैटेजी सिखाएंगी और लाइव मार्केट्स में trading भी सिखाएंगी। इसके अलावा ज्योति मैम आपके डाउट्स भी खुद सॉल्व करेंगी। For more details check out the link in the description. Now let's get back to the video.
Price range कितनी है, ये टॉप और ये बॉटम, और फिर मैं इसी को पुल डाउन करूँगी नीचे। तो क्या ये टारगेट अचीव हुआ है? कितने टाइम में? हाफ या उससे कम। फॉल हमेशा फास्ट होगी कंपेयर टू राइज। तो जैसे ही ये टूटता है, अब यहाँ पे बात आती है क्लोज की। रनिंग मार्केट में अगर मैं इसके क्लोज का वेट करूँ, फिर दूसरे दिन उसके लो टूटने का वेट करूँ, तो रिस्क रिवॉर्ड चेंज हो जाता है। तो फ्रेंड्स, ऐसे में मैं 2 डिग्री लोअर टाइम फ्रेम पे जाऊंगी, बिकॉज रनिंग मार्केट है, शायद ये काम ओपनिंग में ही हो गया हो तो और मेरे हाथ से पूरा मौका छूट जाए। तो जब मैं डेली देखती हूँ तो मेरे लिए 2 डिग्री है 1 आवर 30 मिनट्स। मैं बहुत सारे टाइम फ्रेम लेके कंफ्यूज नहीं करती हूँ। मैं जो मेजरली यूज़ करती हूँ वो है monthly, weekly, daily, 1 hour, 30 minutes, 15 minutes, 10 minutes, 5 minutes. इसके नीचे मैं जाना प्रेफर नहीं करती हूँ। बाकी तो स्कैल्पिंग वगैरह के लिए इसकी ज़रूरत पड़ सकती है, बट मैं स्कैल्पर नहीं हूँ या स्कैल्पिंग छोड़े हुए मुझे ज़माना हो गया। तो मैं इस तरह की स्कैल्पिंग जिसे कहते हैं या जॉबिंग कहते हैं, ये जब मैं रिंग टाइम में थी तब काफ़ी कर लिया था। मुझे उसमें पर्टिकुलरली वो मेरा टेम्परामेंट नहीं है। हर एक को अपने टेम्परामेंट के हिसाब से ही ट्रेड ढूंढना चाहिए और ट्रेड करना चाहिए। और सबसे बड़ी बात, ट्रेड ज़बरदस्ती मत ढूंढिए, चार्ट जो दिखाता है उसके बेस पे करिए। मुझे यही ट्रेड लेना है, इसी में ट्रेड लेना है और यही वाला पैटर्न पे ट्रेड लेना है और वो इसी स्टॉक में बनना चाहिए, ऐसे ट्रेड नहीं होता। हम मार्केट को ऑर्डर करें, हम ऑर्डर पंच कर सकते हैं लेकिन मार्केट को ऑर्डर दे नहीं सकते, because market is the boss, boss को ऑर्डर नहीं दिया जाता। तो अब आते हैं यहाँ पर, इसको मैं टू डिग्री लोअर मतलब डेली है तो अवरली एक डिग्री हुआ, टू डिग्री का मतलब टू टाइम फ्रेम लोअर, उसको मैं टू डिग्री बोलती हूँ। तो डेली है, डेली का one degree one hour, two degree thirty minutes. तो अब मैं थर्टी मिनट्स में जाती हूँ और जो मैंने मार्किंग की थी वो मुझे अपने आप मिल जाएगी। यहाँ पे मिल गई वो मार्किंग। अब देखिए ये पूरा जो फॉर्मेशन है ये एक टाइप का राउंडिंग फॉर्मेशन ही बना है, राइट। और कितने टाइम फ्रेम का है? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात दिन का है। तो हम क्या कहते हैं कि तीन, साढ़े तीन, चार दिन में आ जाना चाहिए, मतलब ट्रेडिंग डेज। यहाँ पर जो है ये पहला कैंडल नौ बजे का है, नाइन टू नाइन थर्टी। तो ये पहला कैंडल है जो नाइन ओ क्लॉक, इसमें प्री ओपन भी आ जाता है। तो एक्चुअल ट्रेड मुझे कहाँ से मिला? वापस इसने इसके नीचे क्लोज दिया, लेटर से यहाँ पर मिला। अब जब यहाँ पे ट्रेड मिलता है, मैं मार्क कर देती हूँ ये पॉइंट पे, इसका लो टूटा, ट्रेड मिला, क्या पॉइंट है? नाइन फोर्टी, और स्टॉप लॉस रहेगा ग्यारह रुपया। टारगेट क्या एक्सपेक्टेड है? अगर मान लो मुझे ये टारगेट एक्सपेक्टेड है दैट इज नाइन हंड्रेड एंड फोर या नाइन हंड्रेड एंड फाइव, तो मतलब अप्रॉक्सीमेटली थर्टी रुपीज़, थर्टी रुपीज़ के सामने अगर मैं ग्यारह रुपये का रिस्क ले रही हूँ तो मेरा आर आर अच्छा है। यहाँ से ये गिरा, अब ये बड़ी कैंडल है, बड़ी कैंडल है, उसके बाद मैं स्टॉप लॉस ट्रेल करते जा सकती हूँ। शॉर्ट ट्रेड है, एफ एन ओ में है, तो हम पुट भी बाय कर सकते हैं, लेकिन जाते जाते हेज जरूर करके जाना कॉल के साथ अगर फ्यूचर्स में किया है तो। चलिए फ्रेंड्स, आपको एक ट्रिक बताते हैं। अगर मुझे कंटेनर कॉरपोरेशन के सिर्फ दो सौ ही शेयर शॉर्ट करने हैं तो क्या ये पॉसिबल है? लॉट साइज तो आज की तारीख में हज़ार की है जब मैं ये रिकॉर्ड कर रही हूँ, मे बी आगे जाके ये चेंज हो जाए, but as of now thousand की लॉट साइज है। मुझे तो सिर्फ दो सौ ही शॉर्ट करने हैं, ज़्यादा नहीं करने। क्या ये पॉसिबल है? बिल्कुल पॉसिबल है, बट सब्जेक्ट टू उसके लिए आपके पास पैसा होना चाहिए। तो मैं क्या करूँगी, एक फ्यूचर शॉर्ट कर दूँगी और आठ सौ शेयर, एट हंड्रेड शेयर्स कैश में बाय कर लूँगी। तो थाउजेंड शेयर्स फ्यूचर्स में शॉर्ट हो गए, एट हंड्रेड कैश में बाय हो गए, तो टू हंड्रेड ही शॉर्ट हुए। शॉर्टिंग में ये पॉसिबल है, बाइंग में पॉसिबल नहीं है, बिकॉज कैश मार्केट में हम शॉर्ट नहीं कर सकते। तो ये ट्रिक पॉसिबल है। इस तरह से हम पार्ट प्रॉफिट भी बुकिंग कर सकते हैं। जैसे मान लो मैंने यहाँ पे थाउजेंड बेचे हैं एक लॉट, और जाते जाते मार्केट ये दिखा रहा है और मैं फिफ्टी परसेंट की कवरिंग करके जा सकती हूँ। फिफ्टी परसेंट की कवरिंग करने से मुझे काफ़ी हद तक प्रॉफिट मेरा घर में आ जाता है, तो 500 शेयर्स कैश में मैं बाय करके आ सकती हूँ। अगर नहीं करना है तो फिर हेज जरूर करके आइए। सेकेंड डे ये टारगेट अचीव हो गया ओपनिंग के साथ ही 10 के पहले पहले, राइट हो गया ना। अब इसके आगे क्या करना है, क्योंकि ये जो हमने swing निकाला था ये तो हमारा काम हो गया। अब मैं फिर से डेली पे आती हूँ और इन सबको डिलीट कर देती हूँ, इसको वापस बनाती हूँ जो पहला था, और इसको थोड़ा सा मैं यहाँ तक एक्सटेंड कर देती हूँ। अब ये क्या फॉर्मेशन हो गया, अब ये बड़ा वाला फॉर्मेशन हो गया, राइट। मुझे ऐसे ट्रेड्स लेने में बड़ा मज़ा आता है। यहाँ पे प्राइस मार्क किया रेंज, वापस इसके ब्रेकडाउन होने से क्या कहते हैं, टारगेट अचीव्ड। दो दिन में भाई इतना हो गया, तो इसके बाद तो मेरे पास फिर खाली ये सपोर्ट जोन्स यूज़ करने के अलावा कुछ नहीं बचता है जी। ट्रेल योर स्टॉप लॉस, ये रहा मेरा सपोर्ट जोन, सपोर्ट जोन पे हैमर बन गया तो निकल जाओ। But I am hundred percent sure कि अगर आप यहाँ तक भी रुक जाओ तो बहुत बड़ी बात है। थाउजेंड का लॉट है फ्रेंड्स, महीने में दस ट्रेड करें जिसमें से सपोज करो चार रॉन्ग चले जाते हैं, दो कॉस्ट टू कॉस्ट निकल जाते हैं और चार में ऐसे जैकपॉट लग जाते हैं। ओवरऑल अच्छा खासा रिटर्न आ जाता है। मैं इसी टाइप से swing trading यूज़ करती हूँ। चलिए आते हैं दूसरे एग्जाम्पल पे जिसपे हम बाय का भी देखते हैं। फ्रेंड्स, ये मैं आपको रिप्ले मोड में दिखा रही हूँ to make you all understand कि मैं rounding top और rounding बॉटम बहुत ही इजी पैटर्न है और इसे फाइंड करती हूँ, ढूंढती हूँ और फिर इसको ट्रेड करती हूँ। तो क्या ये rounding बॉटम बन गया, हायर हाई भी हो गया, पिछला swing लो तो टूट गया। अब इसका एक्सपेक्टेड टारगेट क्या है, ये इसका डिस्टेंस। तो मैं इसे कैसे रीड करती हूँ और कैसे इसकी प्लानिंग करती हूँ। तो पहला टारगेट मेरा ये एक्सपेक्टेड है, स्टॉप लॉस इसके ऊपर है, तो यहाँ इसके नीचे जैसे ही क्लोज देगा, या ये बहुत बड़ा टारगेट एसएल का कितना है, चालीस से पचास रुपया है और टारगेट भी उतना है, तो मैं उतना नहीं लूँगी। इसको छोटा करेंगे, लोअर टाइम फ्रेम में देखेंगे कि इसका क्या टारगेट बना सकते हैं। और फ्रेंड्स, इसका हाई क्रॉस करने के बाद नेक्स्ट डे बाय करेंगे, स्टॉप लॉस इसके नीचे होगा, ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन है इसके नीचे। हमारा एक्सपेक्टेड टारगेट कितना है, 1003 नहीं, हमारा एक्सपेक्टेड टारगेट है 1005 से लेके 1056, मतलब पचास रुपए का टारगेट है। तो मैं इसके नीचे पच्चीस रुपए तक स्टॉप लॉस लूँगी, नॉट मोर देन दैट, जो कि करीब करीब यहाँ तक आता है 980, इसी कैंडल की ओपनिंग तक। मेरा स्टार्टिंग का रहेगा वन इज टू टू, इतना तो चाहिए ना। तो ये मेरा पहला टारगेट होगा। ये क्रॉस करने के बाद मैं फिर ये बड़ा वाला rounding बॉटम बनाऊंगी, ये यहाँ से लेके यहाँ तक ये हो गया सेकेंड rounding बॉटम, बड़ा वाला। I like this type of swing, ये मेरे स्टाइल का swing है। और ये रहा प्राइस, breakout से ही इसे गिनेंगे ना, थोड़ा सा दूर रख देते हैं जिससे आपको क्लैरिटी आ जाए, राइट। अब जब इसको तोड़ेगा तब सोचेंगे, तब तक यहाँ तक तो पहुँचे। तो चलिए अब इसका रिप्ले देखते हैं, क्या कहते हो। मतलब मेरा ये वाला टारगेट आ गया। उसके बाद अगर मैं ये बड़ा वाला rounding बॉटम बनाती हूँ यहाँ तक का, राइट, तो अब इसका टारगेट क्या आएगा, वो यहाँ से निकालेंगे, एक ही बात है, यहाँ से यहाँ लेके और यहाँ पर अगर हम डालेंगे, थोड़ा और दूर कर दें जिससे और क्लियर दिख जाए, क्या कहते हैं, beautiful. But it was step by step. तो जैसे मेरा पहला स्टॉप लॉस पच्चीस रुपये का था, दूसरा ट्रेल करेगा उसके इस rounding बॉटम का सेकेंड लाइन के नीचे, और ऐसे ही ट्रेल करते जाऊंगी, एक्सटेंड करते जाएंगे, पार्ट प्रॉफिट्स बुक करते जाएंगे, आगे चलते जाएंगे। एक ही बार में सारी प्रॉफिट्स क्यों बुक करनी है? कभी-कभी तो मेरा भी मन होता है कि मैं भी आप लोगों को होमवर्क दूं कि आप भी ऐसे कुछ पैटर्न्स ढूंढ के डालिए, तो हम भी देखें। कुछ नया किया मैंने, पहले ये छोटा वाला, फिर ये सब swing हाइज ही तो जोड़े हैं ना मैंने हॉरिजॉन्टल लाइन के साथ, और उन्हीं को फिर rounding बॉटम का शेप दिया है। हाँ, एडवांस पैटर्न्स के बजाय मैंने अगर एक simple rounding top rounding bottom के पैटर्न लिए हैं और उसी के बेस पे अगर मैं टारगेट निकाल लेती हूँ तो, तो ये भी तो swing ही है ना। अब आते हैं टाइम फ्रेम, और टाइम फ्रेम भी बता दिया मैंने आपको, हाफ या three fourth in rising and half और लेस इन फॉलिंग। सिंपल है, इसे स्लोली स्लोली प्रैक्टिस कीजिए, हो सके तो एक ही लॉट से ट्राई कीजिए। हम ये नहीं देख रहे हैं कि इसमें प्रॉफिट आएगा लॉस आएगा, मेन चीज़ है जो हमने स्टडी बनाई है, क्या उसी स्टडी को हम फॉलो करते हुए वो स्टेप बाय स्टेप जा सकते हैं। अगर हमने ये कर लिया तो उसके बाद हम क्वांटिटी डबल कर सकते हैं, उसके बाद क्वांटिटी ट्रिपल कर सकते हैं। तो इस तरह से भी तो काम किया जा सकता है। डायरेक्टली फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस में जंप करना क्या ठीक रहेगा? अंडर प्रैक्टिस छोटा-छोटा ट्रेड कीजिए। और एक एग्जाम्पल दिखाते हैं चलिए आपको, और इस बार मैं आपको लोअर टाइम फ्रेम में लेके जा रही हूँ, जिससे आप चाहो तो इंट्राडे भी कर सकते हो या वन और टू डेज का पोजिशनल भी कर सकते हो। ओके, तो यहाँ पे बन रहा है और उसके पहले यहाँ पे बन रहा था, राइट। तो देखिए, तो देखिए फिफ्टीन मिनट्स में आपको दिखा रही हूँ।
ये एक ट्रेड बंद हुआ, उसका लो नहीं तोड़ा, वापस बंद हुआ और फिर तोड़ा। ये विक का मायने इसलिए नहीं है क्योंकि ऑलरेडी ऊपर जा चुका है, तो हम इसे इसका लो तोड़ा हुआ नहीं मानेंगे। फिर इसके नीचे क्लोज दिया, यहाँ पे ट्रेड समझो एग्जीक्यूट हुआ। स्टॉप लॉस भी छोटा है, यहाँ के आसपास स्टॉप लॉस रख सकते हैं। टारगेट क्या रहेगा? As simple as that. Yes, कितने टाइम का है ये जो डिवाइडर आपको दिख रहा है ना लाइट कलर का, मतलब ये वन trading डे है और ये करंट trading डे, तो मतलब टू डेज, टू डेज का मतलब फॉल जो है अप्रॉक्सीमेटली वन डे में आना चाहिए। तो क्या ऐसा हुआ है? यस हुआ ना, पहुंचे ना हम टारगेट पे। यस, अब फिर से ये बड़ा वाला rounding top बना दें और इसका टारगेट सेम दो दिन का है, तो मोस्टली एक दिन में, आज या कल ऐसे इसका रिजल्ट आना चाहिए। बड़ा वाला है तो इसको यहाँ से लेंगे। क्या कहते हो फ्रेंड्स? ऑलमोस्ट देयर. जाते जाते पोजीशन क्लोज कर जाइए बिकॉज टारगेट ऑलरेडी अचीव्ड हो चुका है। देखने में बहुत सिंपल है, बहुत अट्रैक्टिव है, one of my favourite patterns. Friends, ऐसा नहीं है कि कोई एक ही चीज़ लेके हम चलते हैं। आज इतने साल हो गए, हर मार्केट सिनेरियो के लिए कोई ना कोई strategy होती है, हर एक का टेम्परामेंट अलग होता है, कभी कुछ अच्छी चीज़ मिल जाती है, कभी कुछ अच्छी चीज़ मिल जाती है। तो एक ही strategy पे रहने से बहुत बार ऐसा होता है कि हमें ट्रेड नहीं मिलता और इतने अच्छे ट्रेड्स छूट जाते हैं। तो आपको ये swing trading कैसी लगी? सिंपल वाली थी, मेरी स्टाइल की थी और मैं ये जैसा यूज़ करती हूँ वैसी थी। आपको अगर ये swing trading पसंद आई तो कमेंट्स, लाइक्स ही मुझे बताएंगे और उसी के बेस पे मैं एडवांस swing भी बनाऊंगी, मतलब और भी पैटर्न्स लूँगी और, और भी सिखाऊंगी। मज़ा आएगा आप लोगों को। ऐसी बहुत सारी trading strategies है, टाइम टाइम पे कौन सी कब यूज़ करनी है वो भी सिखाऊंगी, लेकिन उसके लिए आपको मुझे बताना पड़ेगा कि क्या आप वो सीखना चाहते हो। सो कमेंट बॉक्स ही आपको मुझ तक पहुंचाएगा और जो भी आपकी क्वेरीज है वो भी पोस्ट कीजिए कि इसमें आपके कोई डाउट्स हैं तो बिल्कुल बताइएगा, वो क्वेरी सॉल्व करने के लिए भी मैं वीडियो बनाऊंगी। नमस्ते।